मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
मानसून का प्रभाव 24 घंटे में एक्टिव होगा नया सिस्टम। इन जिलों में भारी बारिश की चेतावनी, बिजली, वज्रपात, मौसम विभाग का अलर्ट जारी। आपको बता दें, प्रदेश में 27 जुलाई को अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने की अथवा गरज के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ भारी बारिश होने की संभावना है। छत्तीसगढ़ में मानसून सक्रिय है, जिसके कारण प्रदेश में भारी बारिश हो रही है। मौसम विभाग के मुताबिक आज नया सिस्टम सक्रिय होगा, जिसके प्रभाव से प्रदेश में दो से तीन दिन फ़िलहाल यही स्थिति बनी रहेगी। इस दौरान कुछ जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश तो कुछ जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश के कुछ स्थानों पर बिजली गिरने की भी संभावना जताई गई है। मुख्य रूप से दक्षिण और मध्य छत्तीसगढ़ में बारिश के आसार हैं। प्रदेश के छत्तीसगढ़, दक्षिण छत्तीसगढ़ अधिकांश स्थानों पर, जबकि उत्तर छत्तीसगढ़ में कुछ स्थानों पर बारिश की संभावना है। हल्की से मध्यम बारिश का अलर्ट। छत्तीसगढ़ मौसम विज्ञान विभाग की माने तो मौसम मानसून द्रोणिका मध्य और छत्तीस दक्षिणी छत्तीसगढ़ की ओर से गुजर रही है। ऐसे में सोमवार को बस्तर संभाग के एक या दो स्थानों पर मध्यम से भारी बारिश के आसार हैं, जबकि सरगुजा संभाग को अच्छी बारिश के लिए 27 जुलाई तक इंतजार करना होगा। वहीं निम्न दबाव वाले क्षेत्र बनने और मानसून का ट्रफ अंबिकापुर के ऊपर ही रहने वाले की संभावना है। इसके चलते अंबिकापुर सहित पूरे संभाग में अच्छी बारिश होने के आसार कम हैं। प्रदेश में 27 जुलाई को अनेक स्थानों पर हल्के से मध्यम बारिश होने और गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ भारी वर्षा होने की भी संभावना है। प्रदेश भर में 27 और 28 जुलाई को भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने दोनों पूरे दिन प्रदेश में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। कुमाऊं के सभी जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश के बारह जिलों में फिर से बारिश का अनुमान लगाया गया है। मौसम विभाग ने इन बारह जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार सीहोर सहित चार जिलों में चार इंच तक बारिश हो सकती है। इन जिलों में गरज चमक के साथ बिजली गिरने का भी अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार 24 घंटे के दौरान सीहोर, खरगोन, इंदौर और रतलाम में चार इंच तक बारिश हो सकती है, जबकि इन जिलों में बिजली गिरने और चमकने की भी आशंका है। मौसम विभाग के अनुमान के अनुसार आठ जिले हरदा, देवास, बैतूल, शाजापुर, आगरमालवा, मंदसौर, छिंदवाड़ा और सिवानी में ढाई से साढ़े चार इंच तक बरसात हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार साइक्लोन सर्कुलेशन यानी चक्रवाती हवाओं का घेरा बना हुआ है। पूर्वी पश्चिमी हवाओं का मिलन दक्षिणी मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में हो रहा है। मानसून ट्रफ लाइन भी गुजर रही है। सिस्टम की एक्टिविटी की वजह से महाराष्ट्र, राजस्थान और गुजरात से सटे मध्य प्रदेश के जिलों में आज भारी बारिश का अनुमान है। इधर बीते 24 घंटे के दौरान हुई भारी बारिश की वजह से कई नदियाँ उफान पर। श्योपुर जिले में पार्वती नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। वहीं उज्जैन में नदी उफान पर है।
प्रशासन द्वारा नदी किनारे रहने वाले लोगों को लगातार अलर्ट किया जा रहा है। मौसम पूर्वानुमान और चेतावनी उत्तर पश्चिमी भारत, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पूर्वी राजस्थान के अलग अलग हिस्सों में 27 जुलाई तक हल्की से भारी बारिश की संभावना है। इसी तरह पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में 27 जुलाई के बीच हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। भारी बारिश भी हो सकती है। मौसम और पश्चिमी राजस्थान में 27 तारीख को बारिश का अनुमान है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद के अलग अलग भागों में 27 जुलाई का बारिश का अनुमान है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।